आज मैं मार्केट गई तो सामने मुझे दिख गया ये कंटोला, जिसे ककोड़े भी बोलते हैं, और ये सीजनल सब्जी होती है। अभी इसका सीज़न जाने ही वाला है तो मैंने कहा चलो फटाफट से एक बार और इसको हम बना लेते हैं। इसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, करेले की फैमिली की होती है। इनको मैंने वॉश कर लिया है और अब हम इनकी करेंगे कटिंग। तो आप चाहें तो गोल गोल राउंड में भी इसके स्लाइस कर सकते हैं। पहले इसके पॉइंट्स दोनों कट किए मैंने और बीच से इसको हम ऐसे दो भाग में हम कर देते हैं। अब आप देख रहे हैं कि इसके अंदर बीज जो है ना वो काफ़ी हार्ड है, सख्त बीज है, तो हमें इनको ज़रूर निकाल देना है दोस्तों। जैसे बहुत सारे करेले के बीज एकदम हार्ड होते हैं तो हमें निकालना होता है ना, बिल्कुल वैसे ही। तो ऐसे खड़े में निकालने में मुझे थोड़ी प्रॉब्लम ये करता है, इसलिए मैं इनको कर देती हूँ पहले स्लाइस में। अब स्लाइस में करने से बीज जो है ना वो एकदम सामने दिख करके आ जाएंगे, तो हाथों से भी इस तरह से इजीली जो है आप बीज निकाल पाएंगे। ये देखिए, जो बड़े कंटोले होंगे उसका बीज हार्ड होगा और जो छोटे होंगे उनके बीज बिल्कुल सॉफ्ट होंगे। तो चलिए फटाफट से हम कटिंग कर लेते हैं। इसके बीज एकदम नरम हैं तो हमें इनके बीज निकालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और फटाफट से स्लाइस कर लेंगे। आप चाहें तो गोल गोल भी स्लाइस कर सकते हैं और मीडियम की स्लाइस आपको करना है क्योंकि ये सब्ज़ी बिना पानी के पकती है। जैसे करेले में पानी नहीं डालते वैसे ही इसके अंदर, लेकिन ये कड़वा नहीं होता है। करेला तो कड़वा होता है लेकिन ये कड़वा बिल्कुल भी नहीं लगता है। ये भी बिल्कुल सॉफ्ट है। फटाफट से हमारी पूरी सब्ज़ी जो है वो कट करके तैयार हो गई है। चलिए ये सारी सब्जियां कट करके रेडी हो गई हैं। जिसके अंदर बीज बड़े थे, आप यहाँ पर होल देख सकते हैं कि यहाँ पर होल नज़र आ रहा है। और दोस्तों इसके अंदर ना कुछ लोग प्याज डालना पसंद करते हैं, कुछ लोग नहीं पसंद करते हैं। दोनों तरीके से ये अच्छी लगती है, बिना प्याज की भी और प्याज के साथ भी। मुझे तो प्याज के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है। तो एक मीडियम की प्याज को मैं फाइन चॉप करके लूँगी। ये अदरक और लहसुन है, इनको हम छील करके इसके अंदर चार हरी मिर्च डालेंगे और इनको हम क्रश कर लेंगे मिक्सर जार में बिना पानी के। मैं इसको मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ, आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल स्किप कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं तो। जो भी ऑयल आप खाते हैं वो ऐड कर लीजिए। खड़ा जीरा मैंने हाफ टी स्पून डाला, पिंच ऑफ हींग डाल दिया है। हींग से सब्जी के अंदर बहुत ही अच्छी स्मेल और स्वाद आता है। प्याज डाल दिया मैंने फाइन चॉप की हुई। एक बार प्याज डाल करके इसको ज़रूर बनाइएगा क्योंकि ये करेले की फैमिली से है तो मुझे ना इसके अंदर प्याज अच्छा लगता है। मैंने नमक डाल दिया। इसको थोड़ा ही ब्राउन करेंगे, बहुत ज़्यादा इनको ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कंटोला डालने के बाद में भी हमें इनको रोस्ट करना है ना। ये बिना पानी के पकेंगे तो प्याज और ज़्यादा ब्राउन हो जाएगी अपने आप ही। फटाफट से इनको हम मिला लेते हैं। उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूंगी हरी मिर्च, अदरक और लहसुन जो हमने क्रश करके रखा है वो ऐड करके उसको भी अच्छे से मिला लेंगे। कल जो मैंने नायलॉन खमन की रेसिपी पोस्ट किया दोस्तों, आप उसको ज़रूर देखिएगा प्लीज़। बहुत सारे लोग हैं जिनको नायलॉन खमन खाना बहुत पसंद है लेकिन वो परफेक्ट बना नहीं पाते हैं, तो वो वीडियो आप देख लेंगे तो आप भी घर में बहुत ही आसानी से बाजार जैसा नायलॉन खमन घर पर बना पाएंगे।
एक साल पहले भी जो मैंने रेसिपी पोस्ट किया था आप वो भी देख लीजिएगा, दोनों ही तरीका एकदम परफेक्ट है बनाने का और मैं बहुत जल्द उसको लाइव भी सिखाने वाली हूँ। तो चलिए हमने इनको इस तरीके से मिला दिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू जिंजर और गार्लिक की आ रही है। इनको हम ऐसे फैला करके सिंगल लेयर में कर देंगे ताकि कंटोला बहुत ही अच्छे से नीचे से रोस्ट हो जाए। दस मिनट के लिए कवर करेंगे। दस मिनट हो चुका है। मैंने बीच में इनको एक बार स्टर कर दिया था ताकि ये जल ना जाए। आप देख सकते हैं कि इनकी क्वांटिटी कम हो गई है, लेकिन ये अभी गले नहीं है, मैंने चेक किया है। अब कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। इसके अंदर मैंने डाला लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, पिंच ऑफ हल्दी और बहुत ही ज़रा सी मैं इसके अंदर धनिया पाउडर डाल रही है। देखिए हाफ टी स्पून के जितना। ये जो सब्ज़ी है ना, जितनी सिंपल आप बनाएंगे ये उतनी ज़्यादा अच्छी लगेगी। इसको मसालेदार आप बनाएंगे तो ये ज़्यादा नहीं अच्छी लगती है, ये ऐसे ही अच्छी लगती है बिल्कुल सिंपल में। आप चाहें तो धनिया पाउडर भी स्किप कर सकते हैं। दो मिनट के लिए और कवर करूंगी ताकि ये गल जाए। तो दो मिनट हो चुके हैं दोस्तों, हम चेक कर लेते हैं इनको एक बार। इनको दबा करके ना ज़रूर चेक कर लेंगे कि ये गल गए हैं क्या। एकदम गला भी मत दीजिएगा वरना टेस्ट चला जाएगा। और ये करेले की फैमिली से तो होते हैं, लेकिन ये कड़वे बिल्कुल भी नहीं होते हैं। और अभी ये सीजनल सब्जी है और इनका सीज़न बस अभी जाने ही वाला है। महाराष्ट्र में तो इसको ककोड़े कंटोला भी बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, बताइएगा मुझे। आमचूर पाउडर ज़रूर ऐड करिएगा इस सब्ज़ी के अंदर। मैंने लगभग हाफ टी स्पून से थ्री फोर टी स्पून डाल दिया है। नमक डाल दिया, नमक कम था। अब बस मिलाएंगे और सर्व कर देंगे। तो I hope कि ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करिए। कल फिर आऊँगी। Thanks for watching.